हेलो एवरीवन, anganwadi से जुड़ी लेटेस्ट खबरों में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं आंगनबाड़ी सेविकाओं को पोषण ट्रैकर ऐप पर वर्क करने के लिए या अन्य आंगनबाड़ी से रिलेटेड विभागीय कामों के लिए जो मोबाइल रिचार्ज का पैसे मिलते हैं, जिसे आंगनबाड़ी सेविकाएँ अपने काम को सुचारू रूप से नियमित रूप से करती रहें। वह आप लोगों को पता है, कभी छः महीने पर मिलता था, कभी साल भर पर मिलता था, कभी डेढ़ साल पर भी मिलता था, लेकिन पूरे पैसे कभी नहीं मिलते थे। कहीं एक सौ साठ रुपये, कहीं एक सौ अस्सी रुपये के दर से, तो कहीं डेढ़ डेढ़ सौ रुपये के दर से प्रत्येक महीने के रिचार्ज का पैसा मिलता है। आपको पता है कि महंगाई दर कितनी ज़्यादा बढ़ गई है, मोबाइल रिचार्ज हो या अन्य किसी भी चीज़ की हो। तो मोबाइल रिचार्ज के पैसों को लेकर के संघों द्वारा मांग भी किया गया था। मैं आप लोगों को यह लेटर भी दिखा दूँ। देखिए आप लोग, बिहार आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ का यह लेटर है, जिसमें जो है स्पष्ट शब्दों में खराब मोबाइल से हंड्रेड परसेंट काम कैसे, इसको भी लेकर के, और उसके साथ ही साथ जो है मोबाइल रिचार्ज का दाम भी पच्चीस परसेंट बढ़ा दिया गया है और सेविकाओं का कोई माया ममता विभाग नहीं दिखा रही है, जिसको आप लोगों को मैंने अपने ग्रुप्स में भी जो है कि अपने वीडियो के माध्यम से भी दिखाया था। और यह बाईस आठ का लेटर है। इसके अन्य कई सारे लेटर बिहार आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ द्वारा शेयर किया गया था, जिसमें नए मोबाइल फ़ोन की मांग की गई थी, साथ ही साथ मोबाइल रिचार्ज के पैसे को बढ़ाने की भी मांग की गई थी। मैंने आपके साथ कई सारी तस्वीरें भी साझा की थी, जिसमें आईसीडीएस निदेशक से, समाज कल्याण मंत्री से, साथ ही साथ महिला एवं बाल विकास मंत्री अन्नपूर्णा देवी से भी संघों ने मुलाकात की। उसके बाद से जो है कि असर ये हुआ कि आप लोगों को मैंने एक न्यूज़ दिखाया था, जिसमें आंगनबाड़ी सेविकाओं को पुनः मोबाइल देने का भी विचार कर लिया गया है। साथ ही साथ देखिए यहाँ पे जो है कि सेविका के मोबाइल रिचार्ज के लिए अब मिलेंगे तीन हज़ार रुपये। पटना आंगनबाड़ी केंद्रों में मोबाइल रिचार्ज करने के लिए सेविका को हर साल तीन हज़ार रुपया दिया जाएगा। पहले यह राशि दो हज़ार थी। जल्द ही विभाग के स्तर पर बड़ी राशि को लेकर के निर्देश जारी होगा। समाज कल्याण विभाग की समीक्षा बैठक में यह पाया गया है कि अभी मोबाइल रिचार्ज के लिए सेविका को मिलने वाली राशि अत्यंत कम है। ठीक है, एक ये बात कही गई है। दूसरी देखिए आप लोग यहाँ भी कहा जा रहा है, देखिए हेडिंग, सेविका को मोबाइल रिचार्ज के लिए अब मिलेंगे तीन हज़ार रुपये। आंगनबाड़ी केंद्रों में मोबाइल रिचार्ज करने के लिए सेविका को अब हर महीने तीन हज़ार, देखिए यहाँ देखिए जो है कि हर साल, ठीक है, हर साल तीन हज़ार रुपये दिया जाएगा। जल्द ही विभाग के स्तर पर बड़ी राशि को लेकर के निर्देश जारी होगा। दरअसल समाज कल्याण विभाग की समीक्षा बैठक में पाया गया है कि अभी मोबाइल रिचार्ज के लिए सेविका को मिलने वाली राशि कम है, जिसे बढ़ाने की जरूरत है। विभाग के मुताबिक माध्यम से पोषाहार सहित अन्य कामकाज को हर दिन ऑनलाइन अपडेट किया जा रहा है। इसके लिए समाज कल्याण विभाग ने सभी को स्मार्टफोन दिया है। ठीक है, दिया है, दिया था नहीं लिखा गया है, दिया है। लेकिन हाल के दिनों में पाया गया है कि काम में बढ़ोतरी होने के कारण डेटा की खपत भी बढ़ी है। वहीं सभी कंपनियों ने मोबाइल रिचार्ज राशि भी बढ़ा दी है। ऐसे में जरूरी हो गया है कि रिचार्ज की राशि को बढ़ाया जाएगा। समाज कल्याण मंत्री मदन सहनी ने क्षेत्र भ्रमण के दौरान कई सेविका और सहायिका आंगनबाड़ी केंद्र से जुड़े संघ के नेताओं से इसे लेकर के जानकारी मिली है। इसके बाद रिचार्ज की राशि बढ़ाने को लेकर के विभाग में भी चर्चा हुई। देखिए यहाँ स्पष्ट शब्दों में लिखा भी हुआ है कि संघ के संघ के नेताओं से भी जो है कि इसकी जानकारी प्राप्त हुई है। यहाँ आप लोग ध्यान दीजिएगा, आंगनबाड़ी केंद्र से जुड़े संघ के नेताओं से इसको लेकर के जानकारी मिली, यानी कि संघों द्वारा आवेदन जो सौंपा गया है उस आवेदन को देने के बाद ही जो है सरकार की आंखें खुली हैं और नया मोबाइल फ़ोन देने की भी बात कही जा रही है। साथ ही साथ अब मोबाइल रिचार्ज का पैसा तीन हज़ार रुपये सालाना देने की बात कही जा रही है। तो ये थी आंगनबाड़ी की बेहद ही यूज़फुल और लेटेस्ट न्यूज़। इसके साथ ही मैं हाजिर होती हूँ कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। इसके लिए बस वीडियो को लाइक और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जरूर कर ले, क्योंकि आपको पता है मेरे चैनल के माध्यम से आंगनबाड़ी से जुड़ी हर एक प्रकार की जानकारी दी जाती है, चाहे आंगनबाड़ी केंद्र पर बच्चों को पढ़ाने की जानकारी हो या आंगनबाड़ी केंद्र संबंधित किसी पंजी की जानकारी हो या आंगनबाड़ी केंद्रों पर कराई जाने वाली किसी एक्टिविटी की जानकारी हो। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी दोस्तों को नमस्ते।